सिवनी नदी में बाढ के चलते दरजुनों गाओं का संपर्क जनपद मुख्याले से तूड गया है करंजिया और बागाज जनपद छेत में सौमवार की राज से ही जहमा जहम बारिस का दौरा जारी है तेज बारिस के चलते नदी नालों का जल इस्तर बढ़ गया है सिवनी नदी में बाढ के चलते होरकपुर से गोपालपुर मार्ग रात तीन बजे से बंद हो गया है इसी के साथ सड़वा से इनकी मार्ग भी सुबा पांच बजे से बंद है पानी पुल के उपर से होने के चलते यह मार्ग में आवा गमन बंद हो गया है जन जीवन में भी असर पड़ा है, जनपद मुख्यालय करंजिया आना जाना सुभा से ही दरजनों गाउं के लोगों का बंद है अभी भी छेत में बारिश का दौरा जारी है इसी तरह जिला मुख्याले में भी सौमवार की सुबा से सुरू हुआ रुक रुक कर बारिश का दौरा रात में भी जारी रहा नर्मदा नदी का जल इस तर भी बढ़ा है बारिस के चलते बिलगड़ा बांध का एक गेट मंगलवार की सुभा खोला गया है बताया गया कि बारिस और होने पर और गेट खोले जाएंगे छेट में बारिस के चलते जहां धान की फसलों की राहत मिलेगी वहीं अन्य फसले प्रभाबित हो सकती हैं किसान इसको लेकर चिंतित हो रहे हैं